गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग अप्रिवार आज हमारा जो दूसरा सबसे इंपर्टेंग टॉपिक है स्टडी नोट टू का कि रिकंसिलेशन आजन उन आप रétaisाथिस्उस् ución मॉर्यं औ बॉस्टरवन चुंपिक है। इंपyan फो बाला ओंपनल पॉस्टरव सब्सकती है लुटरोवकिए औ अॉस्य好क Wein्हयओ खिए मॉटरोवकिए इनक्सन चॉटरोवकिए और events or में श MT֌न ए दॉटरोवकिए देखिएगा जनरली जो कमपनीज हैं वो दो तरहे के अकाउंट्स मेंटेन कर रही हैं एक फाइनिंशल बुक्स जो की फाइनिंशल प्रॉफिट को बताएगा और एक कॉस्ट अकाउंट्स प्रॉफिट को बताएगा कई सारे ऐसे reasons होते हैं जिनकी वजह से आपके financial profit और cost profits में क्या आजाता है difference या variation आजाता है तो इस topic में हम यही सीखेंगे कि किस तरह से एक profit से दूसरे profit को calculate किया जाएगा by adjusting some amounts या हम यह बोलें कि अगर मुझे financial profit और cost profit दोनों दिये गए हैं तो उनके बीच में क्या करना reconciliation करना सबसे पहले तो लिखेंगे reconciliation statement अंडर part D reconciliation statement इस covered कहां पर cover होता है यह पार्ट D में cover होता है और part D में भी कौन से पहरा में क्या आपको याद है कि जो reconciliation statement है वो आपका part D के पहरा नंबर 2 में cover होता है लिखेंगे लिखेंगे प्रेबने एक प्रेबने प्रेविगे सक्सेट में नश्केट प्रेस्ट प्रेपडे। और दे कंपनी के लिए बनाया जाता है रिकंसिलेशन स्टेटमेंट प्रोडेक्ट वाइज नहीं बनाया जाएगा रिकंसिलेशन स्टेटमेंट इन्फॉर्मेशन और प्रीवियस यह यह जो रिकंसिलेशन स्टेटमेंट आप बनाऊगे यह दो इन्फॉर्मेशन प्रोडेक्ट करेगा यह करन्ट एर के लिए बनाया करन्ट एर कर डाटा देगा और साथ ही साथ कर्रस्पॉंडिंग फिगर ओफ प्रीवियस यह भी आपको यह प्रिपेर करवाएगा वह प्रीव प्रीवियस यह लिए कि लुट करते हैं किस तरह से आपका ये रिकंसीलेशन स्टेट्मेंट जो है वो प्रिपेर किया जाएगा Profit or Loss As per cost records जरूरी नहीं हैं, cost records से ही चालू करें हम, financial के profit loss से भी चालू कर सकते हैं, as question specified, profit or loss as per cost records, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी हमारे cost accounting के records हैं, वहाँ से profit उठाएंगे, for audited product or service, for unaudited products or blip services अ बुचच अजर बुच मॉदेद In passing. Which are. Not considered. In. देखिए क्या होता है जब हम financial books बनाते हैं यानि अपना P&L account बनाते हैं तो P&L account के credit side में कई सारी income आती हैं जो cost में नहीं आती मेरी बात को ध्यान से सुनना फो इनकम financial accounts में अगर credit side में आई है तो उसने financial के profit को बढ़ा दिया होगा अब अगर मुझे financial profit को cost record से match कराना है तो मुझे cost का profit भी बढ़ाना पड़ेगा या अगर मान लीजिए मुझे question में profit as per financial records दिया गया है अब अगर मैंने कोई income financial books में लिखी है तो इसका मतलब मेरे financial books के profit already बढ़े हुए है तो मुझे अब उसको क्या करना पड़ेगा कम करना पड़ेगा depends कि आप adjustment कौन से profit में करना चाह रही हो तो ऐसी income जो की cost में consider नहीं हुई है उस वजह से costing का profit कम रह गया और financial का profit बढ़ा हुआ है तो मैं cost के profit को भी बढ़ा दूँगा या financial के profit को कम करना जैसे कोई interest income हो गई dividend income हो गई कोई subsidy receive है कोई insurance claim receive है transfer fees है profit on sale of assets है तो जो भी income आपको दी हुई है उनको हम क्या कर देंगे adjust कर देंगे हैं अब कुछ ऐसे खर्चे हैं जो की आप financial books में तो लिखते हैं लेकिन उनका cost account से कोई relation नहीं होता अब मैं किसके profit से चल रहा हूं मैं cost के profit से चल रहा हूं अब जड़ा सोचना अगर मैंने कुछ ऐसे खर्चे किये हैं जो खर्चे मैंने केवल और केवल financial books में लिखे तो financial का profit कम हो गया होगा अगर कुछ ऐसे खर्चे हैं जो मैंने केवल और केवल financial books में लिखे तो financial का profit कम हो गया होगा तो cost के profit को भी कम कर दूँगा क्योंकि मैं cost के profit से चल रहा हूँ On the other hand अगर मैं question को financial के profit से चल रहा हूँ जहां से सुनना कुछ खर्चे जो मैंने financial के profit में लिख दिये तो मेरा financial records का profit कम हो गया होगा लेकिन चुकि वो खर्चे cost records में नहीं आये तो cost का profit बढ़ा हूँ है तो मैं financial के profit को भी वापस से बढ़ा दूगा मेरी बात समझना दोनों में से आप जिस profit को लेकर के अपना reconciliation या working कर रहे हो आपको उसी profit के impact को सोचना है कि किस तरह से उस profit को बढ़ाना या मुझे कम करना है तो देखेगा मैंने अगर profit as per cost records लिया तो उसमें उन incomes को जो मैंने financial books में लिखी है उसकी वज़े से financial का profit बढ़ गया तो अब मैं cost का profit भी क्या कर दूँगा बढ़ा दूँगा आईए अब इसमें से less करते हैं आई आईए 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 क्यूब आईए एक्स्पेंसेज विच आर नॉट कंसीडर इसका मतलब यह हो गया कि यह वो खर्चे है जो आपने फाइनेंशल बुक्स में तो रिकॉर्ड किये तो फाइनेंशल के प्रॉफिट कम हो गए अब अगर फाइनेंशल के प्रॉफिट कम हो गए और कॉस्ट के प्रॉफिट बड़े हुए हैं तो मुझे कॉस्ट के प्रॉफिट को भी क्या करना पड़ेगा कम करना पड लोस्व जस्वान सेल असेट, CSR expenses Other expenses Other expenses तो हमने दूसरे आइटम को एजस्ट कर दिया ऐसे खर्चे जो की अभी तक आपने cost accounts में adjust नहीं किये हैं तो उनकी वज़े से मेरा costing का profit क्या हो जाएगा कम हो जाएगा अब एक आइटम हमारे पास और है धान से सुनना मेरी बात को मैं यहाँ पर लिखता हूँ प्लस माइनस difference in valuation of stock अब देखिएगा देखिएगा as per financial books और as per cost books हमारे stock के valuation में कुछ difference आजाता है तो आपको यह देखना है कि उस stock के valuation का क्या impact पड़ेगा ठीके इसमें आपके पास raw material stock WIP stock और finished goods तीन तरह के stock हो सकते हैं और इनके opening balances और closing balances का difference हो सकता है तो जब हम practical question करेंगे तो इस पर और detail में चर्चा करेंगे लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा reason है कि जिसकी वज़े से हमारे cost records और financial records में क्या आजाता है variation आजाता है तो जो भी difference in valuation of stock का impact profit पर पड़ेगा उस according में profit को add or less कर देगा add or less adjustment of items which are not considered in financial accounts that is considered only in cost of course देखिएगा कुछ ऐसी बाते होती है जो केवल और केवल कोस्ट में आती है फाइनेंशल बुक्स में नहीं आती है जैसे फर एक्जामपल हम लेके एक नोशनल रेंट देखिए अगर आप अपनी ही बिल्डिंग में अपना बिजनेस रण कर रहे हैं तो फाइनेशल में नोशनल रेंट की कोई अकाॉंटिंग नहीं होती है हम उसको अपने खर्चों के रूप में नहीं दिखाते हैं बट cost accounting allow करता है एक notional rent को तो यानि अगर आपको question में कुछ ऐसे point ऐसी income या ऐसे expenses दे रखे हैं जिनको की financial accounts में consider नहीं किया जाता है तो उनका भी adjustment आपको यहां पर करना पड़ेगा प्लस माइनस अगर एड़्जिस्ट्मेंट अगर इसके अलावा भी आपको कोई adjustment दिये हुए हैं जो की variation create करते हैं post records में और financial records में तो आपको उनको भी क्या करना पड़ेगा adjust करना पड़ेगा जैसे पावर यूजड और captive consumption और other specific parts यह लेजिए अगर आपको और भी कोई items दिये हुए हैं जिनका adjustment आपको इसलिए करना है क्यों क्योंकि cost records और financial records में उन item में कुछ variation चल रहा है तो उन item को हम other adjustment डालके भी लिख सकते हैं तो इस तरह से जब हम यह सारे adjustment करेंगे तो अब हमारे पास जो profit reflect होगा यह आजाएगा profit as per financial records यह हमारे पास आजाएगा profit as per financial records बताईए यह लिखेगा यह हमारा topic है profit reconciliation या profit calculation बहुत आप में देखे अपनी छोटी classes में बनाए हैं बस उन ही चीज़ों को थोड़ा सा common sense का यूज करके आपको cost और financial में आने वाले profit adjustment को करना है दिख लिए आप सभी ने तो देखिए मैं आपको कुछ question कराऊंगा जिन questions में हम इन बातों का discussion करेंगे कि हाँ कैसे हमारे profit को reconcile कर रहे हैं थोड़ा सबस सोचने का तरीका रखना है और कुछ नहीं आपको तो अराम से आप इस questions को कर पाएंगे तो start with question number 16 आ जाईएगा आपके study material का question है question number 16 CMA study material illustration number 4 निकाल दिया सभी ने आच्छा यहाँ पर यह थोड़ा सा correction है यह जो 8 9707 कॉमा लगा हुआ है यह point है आईएगा क्या बोल रहा है देखिएगा in the financial accounts of chemical and fertilizers limited for the year ended 18 the profit was 89,807.5 the profit as per cost accounting records for the same period was less आपको जो profit दिया हुआ है इस बार वो financial books का दिया हुआ है तो आपको financial books से ही सोचना पड़ेगा सारा the following details are extracted from the accounting schedules and the cost accounting records of the company अब आपको यह दिया हुआ है you are required to prepare a reconciliation statement and arrive at the profit as per cost records हमें profit as per cost record पर पहुँचना है तो देखिए आप cms study material का question है सबसे पहले लिख दीजिए profit as per financial records profits as per financial records 89807.5 अब सोचना financial reports के viewpoints से है क्योंकि profit उसी का दिया हुआ है तो मैं changes उसी profit में कर सकता हूँ यह चीज reconciliation बनाने का या कोई भी एक profit से दूसरे profit पर पहुँचने का fundamental rule है आपका आपको जिस records या जिसका profit दिया हुआ है आपको सारे changes उसी profit के according सोचने है आईएगा point number one जहां से देखना opening stock है semi-finished books का यानि मैंने financial books में opening stock 31,700 लिखा हुआ है जब की cost में opening stock 35,210 लिखा हुआ है अब मेरी बात को सुनना आप जब भी opening stock लिखते हो चाहे वो semi-finished यानि WIP का हो raw material का हो या finished books का हो जब आप financial books में opening stock लिखते हो तो वो debit side होता है debit side आपके खर्चों का side है debit side आपकी खर्चों का side होती है अब आपने financial में कम लिखा बहुत धान से सुनना costing के तहट तो आपका opening stock था 35,210 लेकिन financial books के according है 31,700 financial books में आपने stock को कम लिखा धहन रखना financial books में आपने opening stock को कम लिखा यानि एक खर्चे की side को कम कर दिया तो profit क्या हो गए होंगे आपके increase हो गए होंगे अराम से धीरे धीरे सुनो बिलकुल मैंने financial books में stock की value कम करी opening stock की value कम की है अगर opening stock की value financial books में कम की तो opening stock debit side आता है इसका मतलब debit side कम हो गई debit side कम हो गई तो मेरे जो profit है वो बढ़ गए होंगे तो अब मैं profit को कम कर दूँगा बोलिए क्या ये adjustment समझा गया मैंने जितना कम debit किया उतना profit बढ़ गया तो वापस से profit को सही करने के लिए क्या कर दो कम कर दो ओपनिंग स्टोक ओफ सेमी प्रविज्डोस 35,210 माइनस 31,700 35,210 माइनस 31,700 35,1,0 ये लेजे मेरा पहला adjustment हो गया आगे बढ़ते हैं finished goods का opening आईएगा financial में finished goods का opening stock जादा लिख रखा है अगर stock debit side में जादा लिख रखा है तो इसका मतलब मेरे profit कम हो गये होंगे cost के comparison में मैंने financial books में opening stock जादा लिख रखा है बात समझ में आ रही है आगको अगर opening stock debit side में आता है और debit item जादा लिख दिया तो इसका मतलब ये हुआ कि आपके ये profit कम हो गये होंगे तो अब हम इस profit को क्या कर देंगे बढ़ा देंगे opening stock of finished goods चाओ तब लिख सकते हो overvalued in financial accounts तो ये लीजिए opening stock की वजह से मेरे profit जो कम हो गए थे मैं उन profit को बढ़ा दूँगा difference निकाल देता हूँ कि एटी ट्री ट्वंटी माइनर्स एटी ट्री ट्वंटी 4630 4630 से profit बढ़ जाएगा तो ले क्या दोनों ये stock समझ आ गए आपको आ जाओ आगे बढ़ते हैं तीसरा point अब closing stock है closing stock of semi finished goods जहां से देखना आपने financial में कम लिखा है financial में कम लिखा है closing stock आपका credit item है अगर आप credit item को कम लिखते हो तो profit भी कम आएगे अगर आपने credit item को कम लिखा बिल्कुल धीरे धीरे अराम से question को समझो थोड़ा practice चाहिए बस आपको तो अगर मैंने closing stock को finance में कम लिखा है क्योंकि मैं financial के profit से चल रहा हूं तो अगर मैंने closing stock को कम लिखा तो closing stock आता है credit side में तो credit के item को कम लिखा तो profit भी कम हो चुके हैं तो अब मैं profit को बढ़ा दूँगा तो यहां पर मैं plus करूँगा closing stock off semi-finished goods closing stock of semi-finished goods undervalued in financial accounts कितना undervalued है 39 420- 35260 यह लिजे 39 420- 35260 4160 से मेरा profit बढ़ जाएगा यह लिजे मेरा यह भी adjustment हो गया फिर आईए closing stock of finished goods मैंने financial में जादा लिख रखा है अगर financial में जादा लिखा हुआ है अगर financial में credit item जादा लिखा हुआ है तो profit बढ़ा हुआ होगा तो अब मैं profit को कम कर दूता है minus closing stock off finished goods overvalued in financial accounts overvalued कर दिया financial accounts में तो profit को कम कर दो 8,9 3,2,0 minus 8,0,4,5,0 लेजिए 8,9,3,2,0 minus 8,0,4,5,0 या गया यह clear है stock के points आ जाओ आपको एक transport transport subsidy मिली है यानि income तो हमें यह पता है कि income तो cost accounts में आती ही नहीं है तो जरह सोचो अगर यह transport subsidy की income मैंने financial books में लिखी हुई है तो financial के profit बड़े हुए है क्योंकि income cost accounting में नहीं आती है तो financial के profit बड़े हुए हैं तो मुझे अब financial के profits को कम करना पड़े था अब तो अब तो अब तो अब तो subsidy not recorded in cost कितनी है 348 की subsidy आईएगा next point expenses on CSR यह केवल financial nature के खर्चे है cost बे नहीं आये होंगे और dash भी है रेखिए तो अगर आपने यह खर्चा financial books में लिखा है तो financial का profit कम हो गया होगा लेकिन cost में तो यह आया नहीं है तो cost का profit बढ़ा हुआ है तो क्या करूं financial के profit को बढ़ा दो तो यहां plus कर देंगे expenses on CSR यह सार यह लिजे लेकर वापिस बताने नहीं कम हो गए कम हो गए होंगे न profit आपके तो आपको finance के profit तो अल्रेडी दे रखें तो यह profit निकालते समय आपने इस खर्चे को लिख दिया होगा के नहीं लिख दिया होगा लिख दिया होगा तो मैंने उस खर्चे को वापस से add back कर दिया थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा बस इस टॉपिक को क्योंकि आपको बस एक एक आइटम पर सोचना है और उसका impact डालना है बस आओ profit on sale of asset profits पे तो सोचना ही नहीं है क्योंकि costing में कोई income नहीं आती है तो less कर दो क्योंकि financial books में मैंने यह profit लिख दिया होगा तो मेरे profit बढ़ गए होगे तो अब मैं profit को कम कर दूँगा profit on sale of लीजे profit on sale of fixed asset कितने का profit आपको दे रखा है आपको profit दे रखा है 150 का नेक्स्ट आईएगा chemical used internally यानि captive consumption की बात कर रहा है यह captive consumption अब जड़ा सोचिएगा captive consumption के point पर थोड़ा सा आपको point मेरे हिसाब बात कर सुनना पड़ेगा देखेगा इसने क्या बूला है chemical used internally now what does it mean देखे क्या हुआ होगा financial books में हम बात करते हैं 382 का chemical हमने internally use किया internally use करने का मतलब होगया हमारा खर्चा नहीं हुआ होगा आप समझे रहे हो खर्चा नहीं हुआ हमारा हमने खुदी बनाया खुदी use कर लिया तो खर्चा नहीं हुआ तो अगर financial में 382 का खर्चा कम हुआ है तो profit बढ़ा हुआ होगा लेकिन cost में ये 365 यूज हुआ है cost में ये केवल 365 यूज हुआ है फिर सुनना मेरी बात को मैं captive consumption की बात कर रहा हूँ तो मैं इसको दो तरीके से सोच सकता हूँ दोनों तरीके से सोचने पर सेम answer होता है point number one मैं आपको ये बुल रहा हूँ 382 का मुझे एक chemical चाहिए था अगर वो chemical मैं खरीद कर लाता अगर वो chemical मैं खरीद कर लाता तो मेरा 382 का खर्चा होता ऐसे सोच लो कि मैंने खरीद आये तो 382 का खर्चा आगया मेरी books में और costing में आया केवल 365 का खर्चा अब मैं बोल रहा हूँ ये खर्चा हुआ ही नहीं है क्योंकि मैंने तो इसका captive consumption किया है तो basically आप जब एक point सोचना खर्चा न होना आपके profit पर क्या impact डालता है खर्चा न होना आपके profit पर क्या impact डालता है बताओ profit increase इसका मतलब क्या हुआ इस captive consumption की वजह से आपका financial का profit तो 382 से बढ़ गया जबकि cost का profit 365 से बढ़ा तो financial के profit को आपने ज़्यादा बढ़ा रखा है कि नहीं बढ़ा रखा financial के profit को आपने ज़्यादा बढ़ा रखा है अब इसे कम कर दो तो less कर देंगे एक्सिस केमिकल यूस्ट इंटरनली इन फाइनेंशिल बोट्स बोलिये बात समझा गई है यहां तक एक्सिस केमिकल यूस्ट इंटरनली इन फाइनेंशिल बोक्स हमने ज़्यादा यूस्ट किया अगर ज़्यादा यूस्ट किया तो हमारे पास एक तरह से बस इसको सोचना अब ऐसे सोचोगे तो उल्टा आंसर आएगा हम जनरली कैसे सोचते हैं बोले हमने केमिकल यूस्ट किया इंटरनली तो खर्चा ब्रिकॉर्ड कर दिया खर्चा ज़्यादा कर दिया तो प्रॉफिट कम हो गए होंगे तो आप इसे एड कर दोगे जनरली एक्जाम में इस पॉइंट में गलती होती है कैप्टिव कंजम्शन आने वाले कई कोश्चन में थोड़े अपने रंग दिखाएगा तो आपको बस उसी पॉइंट को समझना है जनरली जब बच्चा एक फ्लो में चलता है तो वो कैसे सोचता है कि मैंने केमिकल इंटरनली यूस किया 382 का तो मैंने ज़्यादा खर्चा लिख दिया खर्चा ज़्यादा लिख दिया तो मेरे प्रॉफिट कम हो गए होंगे अब प्रॉफिट को बढ़ा दो ऐसे सोचते हैं जनरली हम ऐसे ही सोचते हैं इस point के उपर अगर किसी ने कभी ये question किया हो तो एक बार जो first thought of process आता है वो यही आता है कि मैंने एक खर्चा जादा लिख दिया खर्चा जादा लिख दिया तो finance के profit कम हो गए होंगे अब इसे बढ़ा दो लेकिन मैं बोल रहा हूँ ये कम हो रहा है logic समझना है चीज़ों का मैं ये बोल रहा हूँ captive consumption जब किया captive consumption करने की वज़े से खर्चा बच गया खर्चा 382 से बच गया तो profit 382 से बढ़ गया और costing में profit 365 से बढ़ गया तो ultimately 17 का profit financial में ज़्यादा record है 17 का profit financial में ज़्यादा record है तो profit को कम कर दो बोलो क्या ये captive consumption का point समझाया आजाओ आगे बढ़ते हैं next point पर एक दो एक दो point टेड़े आते हैं देखो थोड़ा सा stock पर सोचना परता है और ये captive consumption पर आजाओ favorable exchange rate variation favorable है तो मेरा फायदा है आप पढ़ चुके हैं accounts में अगर exchange rate variation आपका favorable है तो इसका मतलब आपको exchange gain हुआ होगा तो exchange gain पिएंडल में तो आगया लेकिन cost sheet में कहीं नहीं आया होगा तो इस favorable exchange rate variation की वजहे से आपका profit बड़ा हुआ है अब इसे कम कर दो तो minus favorable variation 294 यह हमने 294 से अपने profit को कम कर दिया post retirement medical grant देखेगा post retirement मतलब हमारे यहां से कोई व्यक्ति retire हो रहा था हमने उसे कोई medical सहेता दी तो यह मेरा खर्चा हुआ कि मेरी income हुई post retirement benefits company के खर्चे होते हैं सारे तो इसका मतलब मैंने अपने financial accounts में एक पोस्ट retirement medical grant का लेकिन costing में ऐसा कोई प्लस का है पोस्ट retirement मेडिकल ग्रांट लीजे 584 का treatment भी कर दिया पर्चेस tax refund यह तो income है हमारी तो income तो वैसे ही नहीं आती है तो लेस कर दूँगा क्योंकि मैंने जैसे ही tax refund को अपने पी एंडल में credit किया होगा मेरे financial के profit बढ़ गए होंगे अब उसे कम कर दूँए पर्चेस tax refund तो पर्चेस tax refund की वज़े से मेरे profit बड़े हुए हैं अब उसे profit को कम कर दूँए कितने 453 last point litigation recovery of the prior years prior years की कोई कानूनी recovery हुई है litigation कोई cases चल रहे थे उसकी कोई recovery हुई हम कोई case जीते तो पी एंडल में तो income आ गई होगी as a prior period income तो income है तो income तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ हमारे cost records में income कोई आती नहीं है तो सोच नहीं नहीं है अगर ये income financial books में record की हुई है तो financial के profit बड़े हुए हैं अब हम कम कर देंगे minus litigation recovery ये लीजे सारे complete हो गए मेरे item अब मैं अपना net result निकाल लेता हूं तो देखेगा 89807.5 पहला minus है 3510 फिर plus है 4630 फिर plus है 4160 फिर minus है 8870 पहले हीर। फिर माहतना है 348 plus है 56 minus 150 फिर फिर फिस पर फिस हीमा पहले है माइनस एक सो पचास माइनस स्परा माइनस 294 फिस फाइवेत्टी फॉर माइनस 453 एर माइनस 125 तो यह आगया 85470 फिर फिस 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 हैं एट फाइव यह आपका आगया प्रॉफिट एस पर कॉस्ट लीजेगा अराम से देख लीजे यह आपके पास पहला मैंने कोश्टन करवाया जो आपका स्टेडी माटीरियल का इलस्ट्रेशन था पहला रिकंसीलेशन का और हमारी शीट में था कोश्टन नंबर सिक्स्टी तो हमें फाइनेंशल रिकॉर्ड्स का प्रॉफिट दे रखा था और उससे हम आगे बढ़े और हमने वैल्यू लिका लिए बोले क्लियर हुए क्या कुछ पॉइंट सोचना आया खासकर स्टॉक पर क्योंकि स्टॉक देखेगा कई कोश्टन में आएगा आपके पास अगला कोश्टन करते हैं कोश्टन नंबर सेवेंटीन स्टॉडी माटीरियल इलस्ट्रेशन नंबर 5 यहीं से में स्टार्ट कर देखेगा सॉल्यूशन नंबर सेवेंटीन चलिए स्टार्ट करते हैं देखों क्या बोल रहा है आपको इन कुछ ट्रांजेक्शन का पता लगा और अब आपको कॉस्ट अकाउंट्स के अकॉल्डिंग प्रॉफिट की कैल्कॉलेशन कर दी है तो हमें प्रॉफिट दिया हुआ है प्रॉफिट अस्पर्म प्रॉफिट प्रॉफिट दिया हुआ है एस पर फैनेंशल रिकॉर्ट्स आईएगा पहला ट्रांजेक्शन एक उल्ड मशीन जिसकी बुक वेल्यू 654 थी इसे 9,30,000 में बेज दिया तो आपको प्रॉफिट हो गया तो अगर आपने कोई भी प्रॉफिट कमाया तो फैनेंशल बुक्स में वो प्रॉफिट इंक्लिउड है तो इसे हटा दो माइनस प्रॉफिट ओन सेल ओफ मशीन प्रॉफिट ओन सेल ओफ मशीन नौपीस माइनस सिक्स फिप्टी फोर यह लीजिए 930 माइनस सिक्स फिफ्टी फोर 276 का प्रॉफिट है यह प्रॉफिट मैंने कम कर दिया अगे बटते सेकंड पॉइंट डिविडेंट इंकम है इंकम पर तो सोचने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि इंकम फाइनेंशल बुक्स में आ गई होगी तो प्रॉफिट बढ़ हुआ है अब प्रॉफिट को कम कर दो माइनस डिविडेंट इंकम डिविडेंट इंकम आगे बढ़ते हैं पॉइंट टमबर 3 CSR कमिटमेंट पर खर्चा किया तो CSR कमिटमेंट का जो खर्चा है वो प्योरली फाइनेंशल नीचर का खर्चा है तो यह हमारे प्रॉफिट को कम कर चुका है तो अब इसे बढ़ा दो उसमें प्लस करेंगी Expenses on CSR यह लिजए यह हमने प्लस को प्लस कर दिया आगे बढ़ते हैं अब देखो Company एक ट्रेडिंग एक्टिविटी में लगी हुई है जिसमें उसने 13,50 का Goods Purchase किया है 13,42,300 में बेचा और खर्चे भी किये तो ट्रेडिंग रिजल्ट निकाल लो ट्रेडिंग रिजल्ट तो देखो Cost क्या-क्या हुई 13,50,000 का तो खरीदा प्लस 40,800 के खर्चे किये तो इस Goods पर टोटल खर्चे हो गए 13,90,800 माइनस इसको बेचा 13,42,300 में तो आपको एक Loss हुआ ट्रेडिंग लोस बताइए जब आपने वो ट्रेडिंग लोस Financial Books में लिखा होगा तो Loss लिखने की वजह से Profit क्या हो गए होंगे आपके कम हो गए होंगे आपने एक Business किया एक Trading Activity कोई Goods खरीद कर लाए और उसे बेच रहे हो लेकिन उस Trading Activity के दौरान आपको Loss हो गया तो जो Loss हुआ उसने आपके Profit को कम कर दिया होगा तो अब मैं Profit को वापस से बढ़ा दूँगा Plus Trading Losses सेल हुई है 13 42 300 माइनस खर्चे क्या क्या हुए 1350 का तो गुट्स लाया 4800 का खर्चा किया यह लीजे मैंने Trading Loss की अकाउंटिंग कर दी यह मेरे पास Trading Loss आगया आओ आगे बढ़ते हैं Some renovation work was carried out at a cost of 7,75,000 and its useful life was only for the 5 years and अब दीखे क्या था point यहां पर है न कई question में यह line आएंगी जिन पर एक interpretation है हाला कि वो language पूरी होनी चाहिए थी point क्या था हमने एक renovation work करवाया जिसका खर्चा हुआ 7,75,000 लेकिन इसका benefit मुझे आगे के 5 सालों तक मिलना है तो मुझे इस खर्चे का जो amortization है वो 5 सालों तक करना चाहिए ठीक है तो मैंने क्या किया इस पूरे खर्चे को अभी लिख दिया क्यों क्योंकि वो ये बोल रहा है ये सारे transactions notice हुए है हाला कि देखें आपर इसको लिख देना चाहिए था बट नहीं लिखा तो कोई बात नी इसका मतलब क्या हुआ मैंने 7,75,000 का पूरा खर्चा इसी बार के पी एंडल में इसी बार के accounting में डाल दिया जबकि वो खर्चा 5 हिस्सों में amortize होना चाहिए था तो एक हिस्सा तो okay था आना चाहिए था कोई नी लेकिन मैं इसे गलती क्या हुई मैंने जो extra 4 by 5 राइट ओफ कर दिया उस वजह से मेरे profit क्या हो गए कम हो गए अगर मेरे profit कम हो गए तो मुझे अब अपने profit को 4 by 5 से बढ़ाना पड़ेगा तो यह थोड़ा सा point है जो कई वार थोड़ा और confuse कर देता है exam ने तो अगर यह transactions हमने notice किये तो समस्या यह आई कि यहां पर यह नहीं लिखा कि हमने P&L में कितना लिखा तो point यह था कि P&L में आप current year में पूरा charge कर चुके हो जबकि इसका benefit जो amortization था वो 5 सालों में होना चाहिए था तो मैं अपने profit को वापस से बढ़ाऊंगा 4 by 5 से of renovation work साथ लाग किता रहा पिच्छत पर रहा है 77 निटाल लीजे किता हुआ 6 लाग दी सजा अब बोल रहा है closing stock of raw material undervalued है और finished goods का overvalued है financial records पे आईए closing stock अगर कम लिखा समझना अगर closing stock undervalued है तो profit कम रह गया होगा तो अब हम profit को बढ़ाएंगे तो लिखो closing stock of raw material undervalued प्लस कर दो पॉइंट समझ में आ गया अगर closing stock undervalued है तो इसका मतलब हमने कम लिखा अगर credit side कम लिखी तो इसका मतलब profit कम है तो अब हम profit को बढ़ा देंगे अब यह बोल रहा है कि closing stock of finished goods overvalued है चादा लिख दिया तो profit already बढ़ चुका है बड़े हुए profit को कम करतो तो पैसब 400 less हो जाएगा less closing stock of और वेल्यूड closing stock of finished goods overvalued है 65,400 लीजे सारे transaction complete हो गए profit as per cost records निकाल लेते हैं आईएगा 3546700 minus 276000 minus 84500 plus 58000 plus 48500 plus 26 plus 29600 और minus 65400 3876900 यह मेरा answer आजाएगा 38 38 76 यह लीजे यह मेरे पास आगया profit as per cost records financial का profit दिया हुआ था cost record का profit मैंने निकाल लिया बोलिए क्या और थोड़े बाते clear हुई सोचना आ रहा है अब only need practice हमें बस कुछ terms के बारे में सोचना है बस और कुछ नहीं क्या बुली क्या समझ में आगया यह वाला illustration आपको किस तरह से हम अपने financial और cost records के लिए इसको maintain कर रहे हैं आई एक चोटा और question अपन करते हैं देखिए practice बस आपने पास जो points है अपने को उनको प्रेक्टिस में लेना है question number 19 पर आईएगा study material 7th illustration देखिए क्या बुल रहे हैं the cost accountant of a company has arrived at a profit of 20,500 based on the cost accounting records and profit as per financial accounts अपकी बार दोनो profit आपको दिये हुए हैं cost account का profit दे रखा है 20,10,500 और financial accounts का profit दे रखा है 22,14,100 लेकिन ये दोनो profit अलग-अलग हो गए तो cost auditor ने कुछ differences ढूंड निकाले कि costing के profit और financial profit में ये जो differences है इनके reason क्या है ये बोल रहा है आपको एक reconciliation statement बनाना है आ जाओ तो मैं start करता हूं profit as per financial records से सोचना आसान होता है क्योंकि 19th solution लेकिएगा आओ profit as per financial records कितना दे रखा है बाइस चौदा वन डबल जीडो ट्वंटी टू 14100 एक पॉइंट पर बात करेंगे अब profit on sale of fixed asset हमें पता है कोई भी profit financial books में तो आया होगा लेकिन cost records में नहीं आया होगा तो जब आपने financial records में यह profit दिखाया तो आपके profit बढ़ चुके हैं तो profit को क्या कर दो कं कर दो माइनस कर देंगे प्रॉफिट ओन sale of fixed asset दो लाग पाँच हजार है loss on sale of investment तो loss जो है वो add हो जाएगा क्योंकि उस loss को आप यहां already adjust कर चुके हो तो financial में जब आपने loss दिखाया तो आपके profit आपने कम कर दिये होंगे अब आपन बढ़ा देंगे loss on sale of investment 33,600 बोली क्लियर बिल्कुल हाँ जी सब आगे बढ़ते हैं voluntary retirement compensation included in salaries and wages in financial accounts मैंने voluntary retirement का एक खर्चा financial books में लिख दिया है तो इसका मतलब मेरे financial के profit कम हो गए होंगे तो अब बढ़ा दू प्लस कर दू प्लस voluntary retirement compensation कितना है पचास लाग पच्चेस हजार यह लीजे यह मेरा एक और point हो गया donation paid फिर हमें पता है donation paid purely financial nature का खर्चा है तो इस profit को निकालते समय हमने donation paid को less कर दिया वापस से अब donation paid को add कर दो कितनी है 75,000 प्लस donation paid फिर हमें आजाओ insurance claim relating to previous year received during the year तो insurance claim मिला है तो no doubt income हो गई तो income तो केवल financial books में आती है तो उस income की वजह से यह profit बढ़े हुए है तो वापस से मैं profit को कम कर दूँगा तो तो minus बाह चाहते एकम गीनार अधंच कर्या हर थी औह एक पहूंच फर्व मन हना कहां एक बाहते है स्क sure इता है ड्वाम चाहिं सबस्क्राइप तह समार कार बड़से लिद टू एक कना बाहते हैं deity फब Scorp pával का बाहते हैं intensity बताईए कितना इंशुरेंस क्लेम मिला है आपको 508700 तो लेस करेंगे यह लेजे नेक्स्ट प्रॉफिट फ्रॉम रिटेल ट्रेडिंग तो फिर वही बात आ गई ट्रेडिंग का प्रॉफिट फाइनेंशल बुक्स में इंक्ल्यूड है बड़ कॉस्ट में प्रॉफिट इंक्ल्यूड नहीं है तो यह प्रॉफिट बड़े हुए है तो कम कर दो तो माइनस प्रॉफिट फ्रॉम रिटेल ट्रेडिंग प्रोफिट प्रॉंग रिटेल ट्रेडिंग कित्ते का प्रॉफिट दे रखा है थर्टी टू जीरो टू फोर थी जीरो थर्टी टू आ रहा है न समझ में बिल्कुल दीरे दीरे चल रहे हैं अपन इसलिए बस फिर आप जितनी प्रेक्टिस करोगे तो बस यह यह आपका अब आप जितनी कोश्चन्स की प्रेक्टिस करोगे आपको समझ आएगा कि हाँ इस तरह से हमें प्रॉफिट्स को आओ इंट्रेस्ट इंकम है तो इंकम लेस हो जाएगी क्योंकि इंकम केवल फाइनिंशल अकाउंट्स में आई होगी तो प्रॉफिट बढ़ गए होंगे तो माइनस कर दीजिए इंट्रेस्ट इंकम पता यह किती है शेलाग पंतरह हजार लेस कर दो यह लेजे नेक्स्ट अब जड़ा आ गया एक और अच्छा सा पॉइंट देखो डिक्रीज इन वेल्यू ओफ क्लोजिंग डव्यू आइप एन फिनिस गुट्स इंवेंट्री as per financial accounts as per cost accounts this is not value of closing inventory यह देखे फिर एक्जाम में गलतिया होती है मैं यह नहीं बोल रहा हूँ कि यह financial का closing है और यह cost का closing है मैं बोल रहा हूँ यह जो दे रखा है वो decrease in value दे रखा है decrease in value का मतलब समझते हो decrease in value का मतलब हुआ कि आपका जो closing stock है वो opening के comparison में कम है उसे बोलते है decrease in value value कम हो गई अब जड़ा सोचो closing stock की value कम होने से profit पर क्या फरक पड़ेगा financial books में decrease in value of stock इतना है जड़ा impact सोचो और cost में इतना है मेरी बाद फिर सुनना बस इसी point को समझना है यह question को करवाने का reason सिर्फ यही point था मैं यह बोल रहा हूँ यह closing WIP और finished goods की inventory नहीं है क्योंकि अगर आप इसे normal inventory मानोगे तो adjustment बिल्कुल simple हो गया क्या adjustment बना मैंने financial में closing stock कम लिखा अगर मैंने financial में closing कम लिखा तो मेरा profit कम है तो इसके difference को आप बढ़ा दोगे और add करते ही गलत हो गया बस यह question और फिर आप जब answer अपने module होते हैं क्योंकि आपके पास तो study material में आप देखते हो और इसने तो less किया है study material ने तो बुले less किया लेकिन यार यह कैसे हुआ तो मैं आपको बोल रहा हूँ आप अगर transaction के logic पर जाओगे तो आपको हर बात समझ आई सबसे पहले तो इसने यह देखो closing inventory की value नहीं दी हुई है यह बोल रहा है decrease in value of inventory है यह अब आप यह सोचो closing inventory की value को कम लिखने की वजह से profit पर क्या बाते आती है decrease in value of closing stock सोचो थोड़ा सा profit बढ़ गया होगा profit बढ़ गया होगा और कोई decrease in value of closing stock as per financial accounts कोई नहीं पर से एक जन्हें ने बोला सोचो सोचो और समझो चीजों को कभी आपको point समझ आएगा आप देखो decrease in value of closing WIP and finished goods inventory as per the financial accounts के बल पहली लाइन को पढ़ो cost accounts बूल जाओ आपको automatic समझ आएगा decrease हुआ है closing WIP में और finished goods की inventory में as per financial accounts अब closing stock की value decrease in stock क्या होता है पहले तो यह समझूआ हमने decrease in stock लिखा as per financial accounts decrease in stock जितना करोगे अब सोचना बात को अगर मैं stock की value को कम कर देता हूँ तो इसका impact क्या होगा आपको बस यह सोचना है हम ऐसा करते है चोके से और example से इसको करेंगे एक बार लिख लो फिर मैं आपको इसको एक बार example से समझाता हूँ ताकि उसके नीचे मेरे पास जगे हो लिखो एक बार मैं इसे माइनस कर रहा हूँ डिफ्रेंस एंड डिफ्रेंस एंड डिफ्रेंस निकाल लो पहले एक बार डिफ्रेंस आपका आगया थ्री नाइन जीरो वन तू फाइन डिफ्रेंस भी पहले अपन निकाल के आंसर निकाल लेते हैं फिर अपन इस पर चर्चा करते हैं थ्री नाइन जीरो वन टू यानि एट जीरो सिक्स जीरो सेवन जीरो इत जीरो सेवन गाले ब्रेंस जीरो फिल्रेंस पर एट जीरो सिक्स आओ आ जाएगा मेरे पास प्रॉफिट एस पर कॉस्ट्रकॉट इसको अभी निकाल लेंगे अपन अब जड़ा अपन समझते हैं निकाल लिया आपने चलो मैं लेकर देता हूं फिर तो निकाली लिया तो यही आपको कोश्चन में दे रखा है 2010 आओ अब मेरी बात को ध्यान से सुनना Decrease in value of closing stock आपने Decrease in value of closing stock as per financial accounts दिखाई हुई है इतनी जबकि cost accounts में इतनी जानते हो अगर मैं इसको ऐसे बोलूँ कि Decrease in value को आप एक valuation purpose समझो यानि मैं आपसे एक simple सी बात यह कह रहा हूं कि आपने जो stock की value decrease की हुई है वो 382.064.30 से क्यों हुई है जबकि वो होनी चाहिए थी मान लो 390.12.500 तो stock की value के financial accounts में कम decrease होने से क्या फरक पड़ेगा जान रखना कम decrease होने का मतलब होता है already profit को change कर देना लेकिन अब मैं यह बोल रहा हूं आपने उसको decrease तो किया ही किया बट decrease किया केवल 382.064.30 से तो अगर आपने इतने से decrease किया तो आप इसको समझने के लिए आओ जरा cost sheet पर मान लोग costing में आपके पास सबसे पहले आती है cost of production फिर आप इसमें plus करते हो opening stock और minus करते हो closing stock यही करते हो तो आपके पास cogs आती है अब मैं आपको यह बोल रहा हूँ आप यह value को जितना minus करते हो उससे आपकी cogs कम हो जाती है विल्कुल ध्यान से देखना यह value जितनी लिखोगे इन दोनों के total में से जब आप यह closing stock minus करोगे तो cogs change हो जाएगी अगर cogs कम होती है तो आपके जो profit है वो क्या हो जाते हैं अगर cogs आपने कम हुई तो profit क्या हो जाते हैं बढ़ जाते हैं यहां तक बात समझा गई फिर सुनना जितना closing stock less करोगे उतना cogs कम हो जाएगी मानलो मैं आपको यह बोलता हूँ दो data लेता हूँ इन दोनों का total आ रहा है तीन लाग मैं आपको ऐसे समझाता हूँ एक तरफ मैं लेता हूँ तीन लाग दो situation को सुनना बस यह closing stock मैंने एक लिया 80,000 और एक लिया मैंने मानलो 60,000 बताओ cogs कित्ती आई सेल्स ले लेते हैं मानलो दोनों तरफ चार लाग प्रॉफिट निकालो मैंने costing के profit की बात की अभी पहले तीन में से 80 गया तो 20 की cogs तीन में से 60 गया तो 240 की cogs प्रॉफिट निकालते हैं चार लाग माइनस 220 तो 80 का profit और चार लाग माइनस 240 एक साथ का profit अब क्या आप मेरी बात को समझ पा रहे हो अगर मैंने value को कम किया अगर मैंने value को कम किया stock की value को decrease किया तो profit क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा क्या यहां तक की बात समझ आ गई अगर मैंने closing stock की value को decrease किया तो मेरा profit decrease हो जाएगा बोलो क्या यह line सबको समझ आ गई यहां तक की बात मैंने cost sheet से समझाना चालू कि आपको मैं आपको यह बोल रहा हूं मैंने अगर closing stock की value को decrease करके record किया तो मेरा profit कम हो जाएगा reason cogs बढ़ जाएगी और cogs बढ़ेगी तो मेरे पास मेरा profit change हो जाएगा अब आओ अब मैं बोल रहा हूं मैंने क्या किया cost में तो decrease किया 390-500 से तो इसका मतलब profit भी इतने से कम होगा के नहीं होगा कई बार हमें costing से सोचना पड़ता है मैंने 20 से अगर closing stock को decrease किया तो profit भी 20 से कम हो गया तो अब मैं बोल रहा हूं अगर cost में इतनी value लिखता हूं तो profit भी इतने से ही कम होगा लेकिन financial में तो मैंने अलग लिखा है financial में मैंने अलग लिखा है तो इसका मतलब अगर मुझे cost के profit तक जाना है तो इस difference के amount को मुझे और less करना पड़ेगा क्यों ये जो common amount है ये profit तो दोनों जगे कम हो गया लेकिन cost में profit ज़्यादा कम होना चाहिए क्योंकि मैंने financial में कम decrease किया और यहाँ पर ज़्यादा decrease किया तो इसलिए मैंने इसको यहाँ पर बराबर लाने के लिए less कर दिया एक तरीका तो cost sheet से समझने का है सर अगर इसी बात को financial books से समझें तो कैसे समझेंगे आओ ज़रा financial books से भी समझके देखते हूँ दो बात लेता हूँ मैं financial books में भी सुनना मान लेते हैं यहाँ पर मेरी जो sales है वो है कितनी चार लाग sales चार लाग है और यहाँ मेरा closing stock है 0.80 यहाँ मेरा closing stock है 0.60 और यहाँ debit side में मेरा 3 लाग है profit निकालो जल्दी से profit निकालो यहाँ profit किता आया 180 और 160 दर आया अब मैं यह बोल रहा हूं कि अगर मैं value को decrease करूंगा तो profit decrease होगा के नहीं होगा अब देखरों यहाँ पर भी same impact का रहा है अगर मैं closing stock की value को decrease करूंगा तो profit भी decrease होगा लेकिन मैंने केवल इतने से profit decrease किया हुआ है मैंने केवल इतने से profit decrease किया हुआ है क्योंकि मैंने finance में एक अलग decrease record किया तो अब अगर मुझे इतने तक पहुचना है तो क्या मुझे बचे हुए amount को और कम करना पड़ेगा क्या नहीं करना पड़ेगा बताओ क्या मेरी बात अब समझ आई गया मैं फिर बोल रहा हूँ मेरी बात को सुनना मैं अगर finance में केवल 382.06430 से value कम लिखता हूँ तो मेरा profit उतने से ही कम हुआ बस केवल जबकि costing में profit ज़्यादा से कम हो गया के नहीं हो गया मैं जितने का decrease record कर रहा हूँ profit में उतने कही impact आ रहा है के नहीं आ रहा पहले तो यह rule समझो अगर मैंने closing stock को 20 से decrease किया तो profit भी 20 से decrease हो गया के नहीं हो गया दोनों तरफ देख लो मैंने दोनों बातों को लेकर समझा दिया मैं यह बोलना चाहरा हूँ बिलकुल मैं किसी भी तरह से सोच सकते हो आप मैं finance से भी सोचना सिखा रहा हूँ बापको मैं आपको यह बोल रहा हूँ आप जितने से stock की value को decrease करोगे profit उतने से कम हो जाएगा इसका मतलब finance का profit तो इतने से कम हो रखा है लेकिन cost का profit इतने से कम हो रखा है तो दूसरे sense में मैं यह बोल सकता हूँ कि finance का profit बड़ा हुआ है कितने amount से 806070 से बड़ा हुआ है कि नहीं है बताओ मैं यह बोल रहा हूँ जितने से decrease किया उतना profit तो मैंने कम कर दिया तो मैंने finance का profit तो इतने से कम किया लेकिन cost का profit इतने से कम किया इसका मतलब मैं यह बोल सकता हूँ कि finance का profit अभी भी इतने से बड़ा हुआ है finance का profit अभी भी इतने से बड़ा हुआ है तो अब मैं finance के profit से चल रहा हूँ तो मैं इतना amount और कम कर दूँगा अब देख लो कोई बात पूछनी हो मैं दुबारा बता दूँगा मैं फिर कह रहा हूँ ये term decrease in value का impact सोचना पड़ेगा बता एक छोटे-छोटे point होते हैं जो कई बार हम उतनी गहराई से सोचते ही नहीं रटना चाहते हैं मैं बोल रहा हूँ पहले interpretation समझो ये closing stock का difference नहीं है ये decrease in stock की वजह से आने वाला impact है तो मैं केवल एक बात कहना चाह रहा हूँ मैंने finance में इतना decrease किया तो इतने से profit कम हो गया cost में मैंने इतने से decrease किया तो cost में profit इतने से कम हो गया तो problem ये हुई कि finance में अभी भी profit बढ़ा हुआ है दोनों वजह से profit कम होता अगर ये equal amount होते हैं लेकिन financial books में कम value लिखने की वजह से profit का जो difference है वो कम decrease हुआ profit का कम decrease होने का मतलब है profit increased है profit का कम decrease होना profit increase है तो अब मैं profit को कम कर दोगा इसलिए मैंने इस item को यहां से less कर दिया बताइए मुझे क्या ये point बिल्कुई clear हो गया है मैंने इसलिए ये example लिया बाकी इसमें कोई point नहीं था point सिर्फ ये था decrease in value वाला हम जब exams में करते हैं हम बाकी जगे अपने level पर जब पढ़ते हैं तो इतने को इतना नहीं सोच पाते हम फिर हमें या तो रटना पड़ता है या हम यह सोचते हैं कि question गलत है ना तो question गलत है न रटना है क्योंकि logic है उसके पीछे कि इस point को less क्यूं कर रहे हैं बताईए अगर कोई भी doubt हो में एक बार वापस से explain कर दू या आप खुद सोच पा रहे हो इस point के उपर यह decrease in value है not value of closing stock दोनों में बहुत difference है चलो एक बार और last में मैं आपको बता देता हूँ summarize करके इतनी सारी बातों को अठाके देखो मैं यह बोलना चाहता हूँ अगर आप stock की value कम करोगे तो profit भी कम हो जाता है closing stock की value को decrease करोगे तो profit भी कम हो जाता है तो अब simple सा rule है तो अब मैं बोल रहा हूँ आपने financial accounts में इतने से stock decrease किया तो आपका इतना profit कम हो गया जबकि cost account में इतना decrease किया तो इतने से profit कम हो गया इसका मतलब financial accounts में अभी भी profit बढ़ा हुआ है क्योंकि actually में cost account में तो profit कम हुआ 390 से और financial books में profit कम हुआ 382 से तो इसका मतलब अभी भी financial accounts में profit 806070 से बढ़ा हुआ है financial में तो अब मैं चल भी financial के profit से रहा हूँ तो मैं इसलिए क्या करूंगा कि finance के profit में से इस difference को less कर दोंगा तो मैं अपने कहां पर पहुंग जाऊंगा profit as per cost records आ जाएंगे बोली clear है बिल्कुल अब आपस से आज इस question को आप देखना है